लोगसभा चुनाव संपन होने की बात पियम मोदी ने मोदी का परिवार कैमपेंग को लेकर एक अपील की है उन्होंने कहा है कि इस कैमपेंग से मुझे बहुत ताकत मिली अब प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपील की है कि वो सभी लोग अपने सूशिल मीडिया प्लाटफॉर्म से मोदी का परिवार हटा सकते है यह मोदी ने सूशिल मीडिया एक्स पर लिखा है कि लोग सबाचुनाव प्रचार के दौरान पूरे भारत में लोगों ने मेरे प्रती स्नेह के प्रतीक के रूप में अपने सूशिल मीडिया आकाउंट पर मोदी का परिवार लिखा था इससे मुझे बहुत ताकत मिली भारत के लोगों ने एंडिये को लगातार तीसरी बार बहुमत दिया है जो की एक तरह का रिकॉर्ड है हम सब एक परिवार हैं और ये संदेश प्रभावी ढंक से पहुँचाए जाने के बाद मैं एकबर फिर भारत के लोगों को धन्यवाद देना चाहूंगा और अनरोध करूंगा कि अब आप अपने सोशिल मीडिया प्लाटफॉर्म से मोदी का परिवार हटा सकते हैं एक परिवार के रूप में हमारा बंधन मजबूत और अटूट है मोदी 3.2 की सरकार एक्शन मोड में हैं मंगलवार को मंत्रियों ने अपना कामकाज समभाल लिया है ब्यार से च्वार क्याबिनिट मंत्री ने अपना पदभार समभाल लिया गिरीराज सिंग ने कपड़ा मंत्राले का पदभार समभाला ललन सिंग ने पंचायती राज मंत्राले का पदभार समभाला चिराक पास्मान ने खाद प्रसंसकरण विभाग का पदभार समभाला तो जीतन रामाजी ने सुक्ष्म लगू मध्य मुद्योग मंत्राले का पदभार संभाला मोधी 3.2 के अबरेट में बिहार से 8 मंत्री बने हैं अपने अपने विभाग के कमान समालने के बाद सभी मोधी के मिशन 2047 के साथ विक्सित बिहार बनाने के लक्ष में जुटक आ हैं मोधी सरकार 3.0 के गठन और मंत्रालियों के बटवारे के बाद सभी मंत्रीों ने अपना-पना कारेभार समहल लिया है और पियम मोधी के विजन को साकार करने के लिए पूरी निष्ठा के साथ अपने अपने काम में लग गए हैं खार्दी मंत्री चिराग पाजवान जब अपना कारेभार समहलने पहुँचे तो उनके साथ पूरा परिवार भी मौजूद था जस कुर्सी पर कभी उनके पिता स्वर्गी रामविलास पाजवान बैठा करती थी अब उसी कुर्सी पर बैठ कर चिराग पाजवान को काम करने का मौका मिला है पूरी महनत से पूरी निश्टा से निभाने के संकल्ब के साथ यहां आया हूँ फूट प्रोसेसिंग की एक बड़ी जिम्मेदारी है और मैं मानता हूँ कि आने वाला समय फूट प्रोसेसिंग का ही है ये एक ऐसा विभाग है ये एक ऐसा छेतर है जिसको अभी पूरी तरीके से बनिस्पत बाकी देशों के एक्सप्लोर नहीं किया गया है स्कोप हद से ज्यादा है अगर आप दुनिया भर में फूट प्रोसेसिंग का अगर आप इन्वाल्मेंट देखेंगे उसके बनिस्पत भारत में लगभग दो से तीन प्रतीशत भी इसका इन्वाल्मेंट नहीं है आने वाले समय में जहां इसमें स्कोप बहुत जादा है वही एक ऐसा